Welcome friend, my name is Mohammad Asraf और आप सभी को स्वागत है हमारे YouTube channel Asraf tech पे। फ्रेंड, आज के इस video में हम आपको Diskdigger pro application के बारे में बतलाने वाले हैं, जिससे फ्रेंड आप अपने फ़ोन से किसी भी डिलीट हुआ फ़ोटो को रिकवर कर सकते हैं, उस फोटो को बैकअप ले सकते हैं। ये जो एप्लीकेशन आप देख पा रहे हैं ये फ्रेंड Diskdigger pro ये एक पेड एप्लीकेशन है। इसके लिए फ्रेंड आपको एक सौ नब्बे रुपये पे करना पड़ता है। पर फ्रेंड मैं आज आपको एक तरीका बतलाऊंगा जिससे फ्रेंड आप इस एप्लीकेशन को फ्री में डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड आपके फ़ोन से अगर कोई सा भी फ़ोटो डिलीट हो गया है तो फ्रेंड उस फोटो को भी रिकवर कर पाएंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको क्या करना पड़ेगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे फ्रेंड मैंने एक एप्लीकेशन का लिंक दे दिया है, वहां से जाकर फ्रेंड आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। तो फ्रेंड ये जो एप्लीकेशन ये फ्रेंड मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। फ्रेंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर फ्रेंड आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें। तो सबसे पहले फ्रेंड हम क्या करते हैं, एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद फ्रेंड आपको एक दो परमिशन दे के एप्लीकेशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ जो आप सर्च बार देख पा रहे होंगे इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको लिखना है Diskdigger pro. तो फ्रेंड चलिए हम यहाँ से Diskdigger pro यहाँ पे लिख लेते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे आ गया है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। तो चलिए फ्रेंड यहाँ से हम सबसे पहले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड कर लिया है। तो फ्रेंड यहाँ से चलिए हम इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा जो इंस्टॉलिंग है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। तो चलिए फ्रेंड यहाँ से हम एप्लीकेशन को सीधा ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हैं हमारा जो एप्लीकेशन है वो पूरे तरीके से ओपन हो गया है। तो फ्रेंड सबसे सिंपल और सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है फ़ोटो रिकवर के लिए। तो फ्रेंड ये जो एप्लीकेशन है ये आप देख पा रहे होंगे Diskdigger pro. तो फ्रेंड अगर आप डिस्क डिगर एप्लीकेशन से भी अगर किसी भी फ़ोटो को रिकवर करना चाहते हैं तो फ्रेंड वो भी एप्लीकेशन बहुत ही अच्छा है। वहाँ से भी फ्रेंड आप अपने किसी भी डिलीट हुआ फोटो को रिकवर कर पाएंगे। तो फ्रेंड अभी आप देख पा रहे होंगे इस एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है वो बस बेसिक सा इंटरफेस है। तो फ्रेंड सबसे पहले अगर आपको कोई सा भी फोटो को रिकवर करना है तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे स्टार्ट बेसिक फोटो स्कैन। तो फ्रेंड इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ से आपको एक परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आपका जो रिकवर है वो यहाँ से स्टार्ट हो गया है। यानी फ्रेंड अगर आपके फ़ोन से कोई सा भी फोटो जो डिलीट हो गया है वो फ्रेंड एक एक करके यहाँ पे वापस आने लगेगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हमारा जो डिलीट फोटो है वो यहाँ से एक एक करके रिकवर होने लगा है। फ्रेंड यहाँ पे अभी वो भी फोटो शो होगा जो फ्रेंड आपके gallery में अभी मौजूद है। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हैं अगर इनमें से आपको कोई सा भी फोटो को रिकवर करना है तो फ्रेंड आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले फ्रेंड आपको एक इस जो बॉक्स है इस पर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद फ्रेंड यहाँ से रिकवर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको बीच वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपका जो फाइल मैनेजर है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा फाइल पे आप अपना फोटो को सेव करना चाहते हैं। तो फ्रेंड उस फाइल को यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ से फ्रेंड आपको ओके कर देना है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सेव्ड सक्सेसफुली। तो फ्रेंड यहाँ से आपको वो सारा फोटो को सिलेक्ट कर लेना है जो फोटो को आप रिकवर करना चाहते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बहुत सारा फोटो मिल जाएगा जो आपके फ़ोन से गलती से हो तो डिलीट हो गया है। तो फ्रेंड यहाँ से आप एक एक करके सारा फोटो को रिकवर कर पाएंगे। तो फ्रेंड अगर आप चाहते हैं कि आप सारा फोटो को एक साथ में रिकवर करना तो फ्रेंड सारा को आप सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद फिर से फ्रेंड आपको यहाँ पे जो रिकवर का ऑप्शन देख पा रहे होंगे इस पर क्लिक करें। उसके बाद फ्रेंड बीच वाला ऑप्शन ले ले और फ्रेंड यहाँ से आपको कोई सा भी फोल्डर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद फ्रेंड आपका जो फोटो है वो सक्सेसफुली सेव्ड हो जाएगा। तो फ्रेंड इसी तरह अगर आपका भी कोई सा भी फोटो डिलीट हो जाता है तो फ्रेंड उससे आप बहुत ही आसानी के साथ रिकवर कर पाएंगे। फ्रेंड अगर आपको आज का ये छोटा सा वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बतलाएं। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं अगले किसी वीडियो पे।